नमस्कार, जय Hind, once again you most welcome to real knowledge world. तो हम लोग जो है इस सीरीज में English का हिंदी, ठीक, English का हिंदी कैसे किया जाए इसके बारे में देख रहे हैं। और यह आपको, आपको फिर से साफ कर दूं कि यह वीडियो उन बच्चों के लिए, उन विद्यार्थियों के लिए जिनका English काफ़ी वीक है, जो स्टूडेंट अपने आप को ब्रिलियंट समझते हैं, जो अपने आप को तेज़ समझते हैं, यह वीडियो उनके लिए नहीं है। ठीक है, जिनका English काफ़ी वीक है ये वीडियो उनके लिए है। तो देखिए यहाँ पे यानी English का हिंदी कैसे किया जाए, ये इसमें हम लोग इस चीज़ को देखेंगे। और हाँ, चूँकि मैक्सिमम बच्चे क्या होते हैं, English पढ़ तो लेते हैं लेकिन उसका हिंदी नहीं कर पाते हैं। ठीक है, तो देखिए अब आइए वीडियो स्टार्ट किया जाए। तो देखिए यहाँ पे आप लोगों के लिए एक स्टोरी लिया गया है और ये जो है आपका डॉग के बारे में। इसके पहले भी इसका पार्ट वन में हम लोगों ने काउ पे देखा था, काउ के बारे में देखा था, ये आपका डॉग के बारे में है। और हाँ देखिए यहाँ पे English में जो है ना कई बार मैक्सिमम बार ठीक है जो हिंदी होती है ये आपके सेंटेंस में ठीक पीछे की ओर शुरू होती है, यानी बैक के बैकवर्ड से शुरू होती है। तो देखिए यहाँ पे फर्स्ट जो आपका सेंटेंस है, the dog is the most common pet animal. देखिए डॉग, डॉग मीन्स क्या होता है, कुत्ता। कुत्ता क्या होता है, डॉग इज द मोस्ट यानी सबसे अधिक, सर्वाधिक, मोस्ट कॉमन यानी सामान्य, सबसे ज़्यादा सामान्य क्या है, पालतू जानवर है, पेट एनिमल, पी ई टी होता है, पेट में होता है पालतू। English के लिए वर्ड पावर काफ़ी स्ट्रॉन्ग होना जरूरी। English यदि पढ़ना है तो वर्ड पावर स्ट्रॉन्ग कीजिए, पर डे बीस तीस वर्ड आप जो है याद किया कीजिए। हाँ, तो अब देखिए यहाँ पे कुछ यहाँ पे वर्ड भी आप लोगों के लिए रखे गए हैं और इसके थ्रू जो है आप English को ढंग से पढ़ पाइएगा। देखिए फर्स्ट जो आपका वर्ड है टॉल, टॉल में क्या होता है, लंबा होता है। Short, S H O R D, short में क्या होता है, छोटा होता है। ब्रीड्स में होता है प्रजातियाँ। मीडियम, मीडियम साइज्ड यानी मध्यम आकार का। एक्टिव मीन्स फुर्तीला। इंटेलिजेंट मीन्स होता है चालाक या तेज। सेंस मीन्स होता है समझ। स्मेल मीन्स सूंघना। फेथफुल वफादार। गार्ड रक्षा करना। स्ट्रेंजर्स अपरिचित या अजनबियों। मास्टर मीन्स मालिक। ह्यूमन बींग्स मानव प्राणी। कीप अवे दूर रखना। एंग्री मीन्स गुस्सैल। बाइट मीन्स काटना। रेबीज मीन्स क्या होता है आपका कुत्ता के काटने से होने वाला एक खतरनाक रोग होता है, उसका नाम है रेबीज। देखिए यहाँ पे जो आपका सेंटेंस है आगे का उसको देखा जाए, आया क्या बोला वही तो the, the dog is the most common pet animal. गाय क्या है, सबसे ज़्यादा सामान्य पालतू जानवर है। It is of many colours, यह जो है कई रंगों की, बहुत रंगों की होती है। सम आर ब्लैक, कुछ क्या है, कुछ आपका ब्लैक यानी काला होता है। सम आर वाइट, कुछ क्या है, कुछ आपका उजला होता है। And some are also brown, and कुछ क्या होता है, कुछ आपका भूरा भी होता है, ब्राउन भी। देखिए ऑल्सो क्या, ऑल्सो मीन्स क्या होता है, भी होता है, ऑल्सो मीन्स भी, कुछ भूरा भी होता है।
सम डॉग्स आर टॉल, कुछ कुत्ते जो है, कुछ डॉग्स आपका टॉल मीन्स कहता है लंबा, यानी लंबे भी होते हैं। एंड सम आर शॉर्ट, कुछ आपका नाटे भुट्टे भी होते हैं, नाटे भी होते हैं, यानी छोटे होते हैं। Dogs are found of many breeds, देखिए डॉग्स मतलब कुत्ते, आर देखिए यहाँ पर चूँकि आपका प्लुरल है एस लगा इसलिए यहाँ पर आर होना तो यहाँ पर इज होता। तो डॉग्स आर फाउंड यानी कुत्ते जो है पाए जाते हैं ऑफ मेनी ब्रीड्स यानी बहुत सारे प्रजातियों के, यानी कई प्रजातियों के, विभिन्न प्रजातियों के कुत्ते पाए जाते हैं। इट्स ईयर्स आर लॉन्ग, इसकी कान क्या होती है, लंबी होती है। इट्स माउथ इज लॉन्ग, इसकी मुंह भी क्या होता है, इसकी मुंह, माउथ मीन्स होता है मुंह, ईयर्स मीन्स होता है कान, माउथ मीन्स मुंह, इज लॉन्ग इसकी कान लंबी होती है। Its tail is medium sized, इसकी पूंछ जो है, इसकी पूंछ क्या होती है, मीडियम साइज यानी मध्यम आकार का होता है। इट इट्स ब्रेड, देखिए इट इट्स ब्रेड, यह क्या खाती है, यह रोटी खाता है, यह रोटी खाता है, मीट यानी मांस भी खाता है, राइस चावल खाता है, एंड फिश मछली भी खाता है। It is an active and intelligent animal, यह एक एक्टिव, देखिए यहाँ पर एक्टिव के पहले देखिए जब इसका हम लोग प्रोनाउंसिएशन करेंगे तो एक्टिव, एक्टिव होगा यदि पहला वाला अक्षर आपका अ आ का आया, देखिए यहाँ पर ए तो आपका अ में ही आता है ना, री के बाद आपका आता है ए, तो एक्टिव है इसलिए यहाँ पर एन हुआ। यदि किसी भी वर्ड के पहले आपको ए या एन लगाना हो तो आप देखिए क्या कि यदि पहला वाला अक्षर अ आ का होगा, यहाँ पर ए आया अ आ का, इसलिए यहाँ पर एन होगा, नहीं तो यहाँ पर ए होता। तो an active and intelligent animal, यह एक फुर्तीला और क्या है, बहुत चालाक तेज जानवर है। Its sense of smell is strong, ये सेंस मीन्स सूंघना, स्मेल मीन्स गंध, इसके सूंघने का जो गंध है, इसके गंध का जो, जो शक्ति है सूंघने का, वह क्या है, स्ट्रॉन्ग यानी काफ़ी मजबूत होता है, काफ़ी अच्छा होता है। It is a faithful animal, यह एक वफादार क्या है, जानवर है। It can guard the house from strangers, यानी अजनबी, अपरिचित, ठीक है, यह जो है हाउस का, घर का क्या गार्ड करता है, रक्षा करता है, किससे, किससे, तो अजनबियों से, ठीक है, अपरिचित लोगों से। इट लव्स इट्स मास्टर, यह प्यार करता है किसको, इट्स मास्टर यानी अपने मालिक से यह प्यार करता है। It is the best friend of human beings, यह जो है सबसे अच्छा, देखिए गुड मीन्स होता है अच्छा, गुड मीन्स अच्छा, बेटर मीन्स उससे अच्छा, बेस्ट मीन्स सबसे अच्छा, यह सबसे अच्छा फ्रेंड है किसका, ह्यूमन बींग्स का, मानव प्राणी का। But sometimes a dog can go mad, देखिए समटाइम्स यानी कभी कभी कुत्ता जो है कैन गो मैड, पागल हो सकता है, पागल हो जाता है। We should keep away from the mad dog, हमें जो है पागल कुत्तों से अलग रहना यानी दूर रहना चाहिए। शुड कीप अवे मतलब दूर रहना, ठीक, दूर रहना चाहिए।
An angry dog can bite us. देखिए एन एंग्री, अब English क्या था, गुस्सैल, यानी कोई गुस्सैल कुत्ता, ठीक है, कैन बाइट अस, हमें काट सकता है। It its biting can cause a disease called rabies, और, और इसके काटने से हमें रेबीज नाम का रोग बीमारी हो सकता है। It biting, ठीक है, it's biting यानी इसके काटने का जो कारण है, कॉज, ये कारण बन सकता है या डिजीज एक बीमारी का जिसको कॉल्ड यानी जिसको कहा जाता है क्या, रेबीज कहा जाता है। तो ये आपका, ठीक है, देखिए यानी इस तरीके से जो है धीरे धीरे करके हम लोग सेंटेंस को और टफ लेंगे और ऐसे करके, ठीक है, आपको लगेगा कि हाँ English पढ़ने में जो है धीरे धीरे आप में इंप्रूवमेंट आ रही है। तो वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिलहाल के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।